Welcome back. तो इस कोर्स का लेक्चर नंबर थ्री होने वाला है और इसमें हम Computer Hardware के बारे में पढ़ेंगे। जिन टॉपिक्स के ऊपर हम इस लेक्चर में बात करेंगे उनमें Input Devices, Output Devices और इनपुट आउटपुट पोर्ट्स होंगे। तो स्टार्ट करते हैं Computer Hardware से। Computer Hardware होता क्या है? अगर जैसा कि आपको याद होगा, कंप्यूटर जो होता है, कंप्यूटर में दो टाइप के कंपोनेंट्स होते हैं। एक वो कंपोनेंट्स जिनको आप टच कर सकते हो, जिनको आप देख सकते हो, जिन्हें हम फिजिकल कंपोनेंट्स होते हैं। जैसा कि अगर आपके पास लैपटॉप होगा तो लैपटॉप में आपके सामने स्क्रीन होती है, आपके सामने Keyboard होता है, आपके सामने trackpad होता है, या फिर अगर आप कंप्यूटर को खोल के देखोगे अंदर आपको रैम दिखेगी, अंदर आपको प्रोसेसर दिखेगा। ये सारी चीज़ें जो है इनको आप टच कर सकते हो, इनको आप देख सकते हो, तो इनको हम कहते हैं Computer Hardware. ठीक है, लेकिन सिर्फ हार्डवेयर ही कंप्यूटर को नहीं बनाता है, सिर्फ हार्डवेयर की बेसिस पे ही कंप्यूटर जो है वो ऑपरेशनल नहीं होगा। अगर सिर्फ हार्डवेयर होगा तो आप कंप्यूटर पे जो डिफरेंट एप्लीकेशंस आप यूज़ करते हो, बहुत सारे कामों के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, तो वो आप कंप्यूटर के हार्डवेयर के साथ ही नहीं कर सकते हो। ठीक है, तो उसके लिए आपको सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है। तो सॉफ्टवेयर क्या है? सॉफ्टवेयर आपके डिफरेंट प्रोग्राम्स, डिफरेंट एप्लीकेशंस जिनके थ्रू आप कोई भी अपनी स्पेसिफिक एप्लीकेशन जो है वो रन कर सकते हो, या आप कह सकते हो कि जो भी आपका काम होगा कंप्यूटर पे वो आप कर सकते हो। तो आपके हार्डवेयर में जो भी आपका मॉनिटर आ गया, Keyboard आ गया, इनपुट Output Devices जितने भी हैं, या फिर आपका प्रोसेसर आ गया, या फिर रैम स्टोरेज Devices आ गई, ये सारी आपके हार्डवेयर में आती हैं। सॉफ्टवेयर मतलब फॉर एग्जांपल अभी आपको इंटरनेट एक्सेस करना है, तो इंटरनेट एक्सेस करने के लिए अगर आपके पास सिर्फ हार्डवेयर होगा तो वो ऐसे काम नहीं करेगा। उसके लिए आपको एक स्पेशल पीस ऑफ कोड या स्पेशल पीस ऑफ सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है, जिसे हम कहते हैं ब्राउज़र। तो ब्राउज़र जो है ये एक सॉफ्टवेयर है जिससे आप इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, लेकिन अगर सिर्फ ब्राउज़र होगा और अंदर जो है एक पर्टिकुलर एक हार्डवेयर जिसे हम नेटवर्क इंटरफेस कार्ड कहते हैं, एनआईसी, वो कंप्यूटर के अंदर होता है। अगर एनआईसी नहीं होगा तो ब्राउज़र ही अकेला जो है वो इंटरनेट एक्सेस नहीं कर सकता। तो ये दोनों हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जो है ये कोऑर्डिनेशन में एक साथ मिलके जो है कंप्यूटर को फंक्शनल बनाते हैं। ठीक है, अब अब हम देखेंगे कि कंप्यूटर की हार्डवेयर को हम किस क्ला किन किन क्लासेस में जो है क्लासीफाई कर सकते हैं। कंप्यूटर के जितने भी आपके पास हार्डवेयर कंपोनेंट्स हैं उनको हम फोर डिफरेंट क्लासेस में जो है डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट is Input Devices. ये ऐसी Devices हैं जो कि डेटा को यूजर से कंप्यूटर तक पहुंच, सॉरी, डेटा से सीपीयू तक पहुंचाती हैं या फिर डेटा से कंप्यूटर तक पहुंचाती हैं। ठीक है, जिनमें आपके mouse, Keyboard, joystick एटसेट्रा आते हैं। प्रोसेसिंग Devices में आपका सीपीयू आता है जो कि उस डेटा के ऊपर प्रोसेसिंग करता है। इसके अलावा और एक टाइप ऑफ प्रोसेसिंग डिवाइस भी है जिसे हम जीपीयू कहते हैं। जीपीयू की फुल फॉर्म है ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट। ये जो है ये भी आप कह सकते हो सीपीयू की तरह ही होता है, लेकिन ये कुछ स्पेशल, इसको हम कहते हैं स्पेशल पर्पस सीपीयू। ये कुछ स्पेस, स्पेसिफिक कामों के लिए यूज होता है। लाइक अगर गेमिंग करनी है तो गेमिंग जो है, गेमिंग के लिए जीपीयू यूज होता है, या फिर जैसा कि आपने सुना होगा क्रिप्टो करेंसी माइनिंग, अगर आपने सुना होगा क्रिप्टो करेंसी माइनिंग के लिए जीपीयू यूज होता है। इसके अलावा कुछ स्पेसिफिक एप्लीकेशंस हैं जिनके लिए जीपीयू यूज होता है।
जीपीयू जो है, जीपीयू भी सीपीयू की तरह काम करता है, लेकिन ये जो होता है सीपीयू को हम कहते हैं कि ये जनरल पर्पस होता है, जीपीयू जो होता है ये एक स्पेसिफिक पर्पस, किसी एक खास काम के लिए होता है, लेकिन ये दोनों जो होते हैं ये प्रोसेसिंग डिवाइसेज ही होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज आपकी Output Devices. Output Devices वो डिवाइसेज होती हैं जो कंप्यूटर से या फिर सीपीयू से डेटा को पहुंचाती हैं यूजर तक। इनमें आपका मॉनिटर, प्रिंटर एटसेट्रा आते हैं। स्टोरेज डिवाइसेज ऐसी डिवाइसेज जो कि डेटा को स्टोर करने के लिए यूज होती है, उसे रिटेन करने के लिए यूज होती है, उसमें आपकी hard disk, hard disk, CD, DVD drive etcetera आते हैं। तो ये आप देख सकते हो कंप्यूटर जो होता है, कंप्यूटर में four type of, uh, hardware components होते हैं, input devices, processor, output devices और स्टोरेज डिवाइसेस। ये तीनों या ये च-, चारों जो है मिल के एक साथ जो है कंप्यूटर को, अ, फंक्शनल बनाते हैं। Input Devices की अगर हम बात करेंगे तो Input Devices ऐसी डिवाइसेस होती हैं जो कि इलेक्ट्रोमैकेनिकल होती है। इलेक्ट्रोमैकेनिकल मतलब इलेक्ट्रिसिटी पर चलती है और इनमें कुछ मैकेनिकल मतलब कुछ मूविंग पार्ट्स होते हैं जो, अ, उन डिवाइसेस को फंक्शनल बनाती हैं, ठीक है। तो ये जो होता है इनका काम होता है कि कंप्यूटर को डेटा फीड करना। यूज़र के पास डेटा होता है, मतलब मेरे पास अभी फॉर एग्जांपल मुझे नाम अपना है, मुझे पता है मेरा नाम ऐसे है, तो मुझे अपना नाम जो है वो कंप्यूटर में सेव करना है। उसके लिए जो है मुझे एक डिवाइस की ज़रूरत पड़ेगी जिसके थ्रू मैं अपना नाम जो है कंप्यूटर तक पहुंचाऊंगा, कंप्यूटर में सेव कर पाऊंगा। तो उसके लिए keyboard होता है, ठीक है। Keyboard जो है एक इनपुट डिवाइस है, उसके उस पर मैं अपना नाम टाइप करके जो है वो ऑटोमेटिकली keyboard जो है वो मेरा नाम लेगा और उसको कंप्यूटर में सेव करेगा, ठीक है। इसके अलावा जो है मैं कमांड्स भी दे सकता हूँ, मतलब फॉर एग्जांपल मुझे कोई फाइल ओपन करनी है, मैं mouse पे क्लिक करके डबल क्लिक करके उस फाइल को ओपन कर सकता हूँ। मतलब मैं कमांड दे रहा हूँ कंप्यूटर को कि ये वाली फाइल जो है इसको ओपन करना है। तो Input Devices का काम है डेटा पहुंचाना कंप्यूटर तक और कमांड्स पहुंचाना कंप्यूटर तक, ठीक है। नेक्स्ट is कि जो यहाँ से हम डेटा देते हैं वो यूजुअली जो है मेन मेमोरी में स्टोर होता है, वो Input Devices के थ्रू ही जाता है, ये मैंने ऑलरेडी बताया। तो और एक चीज़ है कि जो यहाँ से हम इंस्ट्रक्शंस देते हैं, यहाँ से हम जो डेटा देते हैं, मैंने फॉर एग्जांपल अपना नाम लिखा तो ये, अ, जो है ये इंग्लिश लैंग्वेज में है, लेकिन कंप्यूटर को इंग्लिश लैंग्वेज समझ आती नहीं है, ठीक है। तो कंप्यूटर में अगर मुझे इसको सेव करना है, कंप्यूटर में ये बाइनरी फॉर्म में सेव होगा, ठीक है, जिसे हम मशीन लैंग्वेज कहते हैं। तो जो टेक्स्ट है, जो इंग्लिश लैंग्वेज है, इंग्लिश लैंग्वेज से इसको कन्वर्ट करना मशीन लैंग्वेज में, ये भी जो काम है ये इनपुट डिवाइस का है, ठीक है। तो keyboard में एक, अ, जो होता है, हर एक, अ, जो इनपुट डिवाइस होती है उसके साथ एक कंट्रोलर होता है। तो keyboard के साथ भी एक अंदर एक डिवाइस होती है जिसे हम keyboard कंट्रोलर कहते हैं। तो उसका काम होता है कि यहाँ से जो मैंने इंग्लिश में लिखा है उसको कन्वर्ट करना किसमें, मशीन कोड में, या हम कह सकते हैं कि बाइनरी में कन्वर्ट करना, करने का काम जो है वो कंट्रोलर का होता है। तो इसमें कुछ कॉमनली यूज्ड Input Devices हैं जैसे keyboard, mouse, trackball, ये जितनी भी है इनको सबको हम देखेंगे आगे, ठीक है। फर्स्ट इनपुट डिवाइस जो है वो है keyboard. तो keyboard जो है ये सबसे कॉमनली यूज्ड Input Devices में से एक है। तो इस पे आप टेक्स्ट टाइप कर सकते हो या फिर कमांड्स दे सकते हो। टेक्स्ट मतलब आप कुछ भी लिख सकते हो, A B C D anything और वन टू थ्री फोर, वो दोनों में टेक्स्ट में आएगा। और कमांड का मतलब है कि फॉर एग्जांपल अगर मुझे अभी कोई टैब ओपन है, इसको क्लोज करना है, तो मैं जैसे कंट्रोल प्लस एफ फोर या alt plus F four press करके उसको क्लोज कर सकता हूँ। तो ऐसे ही मैं बहुत सारी कमांड्स देके जो है कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो जो keyboard का लेआउट होता है, मतलब लेआउट मतलब इसमें कैसे अरेंज्ड है कीज, डिफरेंट कीज कैसे अरेंज्ड है, वो टाइपराइटर से बोरो किया हुआ है। टाइपराइटर में जैसे होती थी वैसे ही keyboard में भी होती है। और keyboard जो है ये डेटा या इन्फॉर्मेशन को कंप्यूटर में फीड करने के लिए जो है यूज़ होता है। तो यूजुअली जो होता है ये अल्फान्यूमेरिक फॉर्म में होते हैं, मतलब या तो अल्फ़ाबेट्स आप यहाँ से दे सकते हो, अल्फ़ाबेट दे सकते हो जिसमें आपके इंग्लिश के लेटर्स आते हैं, या फिर आप जो है न्यूमेरिक डेटा भी दे सकते हो, मतलब जिनमें आपके नंबर्स आते हैं। जब भी आप कोई की प्रेस करते हो तो keyboard जो होता है, जो ऑलरेडी मैंने बताया कि ये keyboard कंट्रोलर के साथ कनेक्टेड होता है, तो वो keyboard जो keyboard कंट्रोलर होता है वो उस टेक्स्ट को या फिर नंबर्स को कन्वर्ट करता है बाइनरी में और फिर उसको आगे सेंड करता है keyboard बफर को। keyboard बफर एक टेम्परेरी स्टोरेज होती है जिसमें कुछ टाइम के लिए ये डेटा सेव रहता है जब तक कि सीपीयू जो है उसके ऊपर जो प्रोसेसिंग ना करे, ठीक है। तो keyboard के अगर आप टाइप्स देखोगे, आपने जो देखा होगा क्यूआरटी टाइप keyboard आपने देखा होगा जिसमें ऐसे Q W E R T Y ऐसे जो है कीज या फिर अल्फाबेट जो है ऐसे अरेंज होता है। लेकिन इसके अलावा भी कुछ डिफरेंट टाइप्स ऑफ कीबोर्ड्स हैं जिनमें आपका डुअरैक और एजर्टी आते हैं। तो ये आपका क्यूआरटी है जिसमें Q W E R T Y ऐसे आते हैं, लेकिन अगर आप डुअरैक को देखोगे उसमें A O E U I ऐसे करके जो है आपके लेटर्स जो होते हैं वो अरेंज होते हैं, ऊपर P Y F G C ऐसे होता है, ठीक है। एजर्टी और एक टाइप ऑफ keyboard है जिसमें ऐसे A Z E R T Y ऐसे अरेंज होते हैं, लेकिन मोस्ट कॉमन यूज जो होता है वो क्यूआरटी ही है, ठीक है। अगर आप डिफरेंट कीज को हम देखेंगे keyboard पे किस किस टाइप की की होती है। सबसे पहली टाइप ऑफ की जो है उसे हम अल्फान्यूमेरिक कीज कहते हैं। अल्फान्यूमेरिक कीज मतलब जो ऑलरेडी मैंने बताया आपके अल्फाबेट आता है, अल्फाबेट मतलब आपकी जितने भी लेटर्स हैं इंग्लिश के ए से लेके जेड तक वो आते हैं, और आपके नंबर्स आते हैं और जो यहाँ से वन से लेके टेन तक, मतलब वन से लेके जीरो तक, one two three four five six seven eight nine eight zero, ठीक है। तो इन दोनों को मिलके हम अल्फान्यूमेरिक कहते हैं, और इनके थ्रू क्या कर सकते हैं हम, इनके थ्रू हम जो है टेक्स्ट या फिर नंबर्स को इनपुट कर सकते हैं। नेक्स्ट is आपके न्यूमेरिक कीज। न्यूमेरिक कीज अलग आती हैं keyboard पे जो कि राइट साइड में होती है। ये जो है अगर आपको कुछ मतलब अर्थमेटिक ऑपरेशंस करने हैं या फिर नंबर्स को एंटर करना है तो उसके लिए यहाँ पे एक न्यूमेरिक कीपैड होता है जिसमें आपके नंबर्स होते हैं और साथ में कुछ जो ऑपरेटर है जैसे प्लस माइनस ना और ऐसे एंटर भी आता है और मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, ये सारे आते हैं। तो जो राइट साइड में एक छोटा सा keyboard हम कह सकते हैं एक keyboard में एक न्यूमेरिक कीपैड आता है जिसे हम एक कीपैड आता है छोटा सा जिसे हम न्यूमेरिक कीपैड कहते हैं, ठीक है। तो इसके इसको हम यूज़ करते हैं ज़्यादातर अगर हमें कैलकुलेशन करनी होगी कुछ उस उन, उन सारे पर्पज़ के लिए। नेक्स्ट हमारे आते हैं फंक्शन कीज़। फंक्शन कीज़ में आप इनको कहते हैं कि ये प्रोग्रामेबल कीज़ होती हैं, ठीक है। तो फंक्शन कीज़ यहाँ पे होती है, F1 से स्टार्ट होती है, सबसे ऊपर होती हैं, तो keyboard के हिसाब से टॉप में फंक्शन कीज़ होती हैं F1 से लेकर F12 तक। और इनको ये प्रोग्रामेबल होती है, मतलब अलग अलग सॉफ्टवेयर जो है इसको कस्टमाइज कर सकते हैं, मतलब अलग अलग फंक्शन दे सकते हैं। मतलब फॉर एग्जांपल अगर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मैं Control plus for example F1 press करूँगा तो कोई एक फ़ंक्शन होगी, कोई एक जो है काम होगा। अब मैं किसी और सॉफ्टवेयर में कंट्रोल प्लस F1 दबाऊँगा तो उसमें और एक कोई डिफरेंट किस्म का जो है काम होगा। तो ये जो है इनको हम कहते हैं ये प्रोग्रामेबल है, मतलब इनको जो है सॉफ्टवेयर जब बनाते हैं तो इनको हम प्रोग्राम कर सकते हैं, अपने हिसाब से इनको जो है फंक्शन असाइन कर सकते हैं। That's why they are called function keys. ठीक है, इसके बाद एक cursor control keys. Cursor control keys जो है आपकी चार एरो कीज जिनको हम कहते हैं, ये इन्वर्टेड टी की शक्ल में होते हैं और इनका काम होता है कर्सर को मूव करना। कर्सर मतलब जो ये रेड डॉट देख रहे हो ये कर्सर है, तो यूजुअली आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे होता है वो वो एरो की शक्ल में होता है, लेकिन मैंने इसको चेंज करके अभी जो है पॉइंटर की शक्ल में कर दिया। तो एरो को इधर उधर करने के लिए ये कीज जो है ये यूज होती है। नेक्स्ट, इनके ऊपर कुछ और कीज होती हैं जिनमें आपका होम एंड पेज अप और पेज डाउन होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो होम जो है, यहाँ पे होम ऐसे home and delete page up page down. तो होम का काम होता है कि अगर आप फॉर एग्जांपल मैं अगर अभी कुछ टाइप कर रहा हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे पहुंच गया F1, यहाँ तक मैं टाइप करते करते पहुंच गया। अब मैं चाहता हूँ कि जो ये सेंटेंस है इसके स्टार्ट में या फिर जो ये लाइन है इसके स्टार्ट में जो है मैं कुछ लिखना चाहता हूँ। तो अगर मैं होम प्रेस करूंगा, जो कर्सर यहाँ पे होगा, जिस या जिसे हम कैरेट भी कहते हैं, जो कैरेट यहाँ पे होगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आएगा। अब अगर मैं कुछ लिखूंगा तो वो यहाँ से स्टार्ट होगा पहले से, ठीक है। तो ये होम होता है। एंड की प्रेस करने पे अगर मैं यहाँ पे कुछ लिख रहा हूँ तो वो ऑटोमेटिकली लाइन के एंड तक जाएगा। पेज अप, कोई डॉक्यूमेंट ओपन है, पेज अप प्रेस करूंगा मैं तो ये पेज जो इससे पहले वाला पेज होगा उस पर जाएगा। पेज डाउन जो है वो नेक्स्ट पेज पे जाएगा। इसके बाद जो कुछ और कीज़ है उनमें आपकी कंट्रोल की आती है। कंट्रोल की को हम आ, कहते हैं कि एक स्पेशल की होती है, क्योंकि अगर आप कंट्रोल दबाओगे तो ऐसे कोई काम नहीं करेगा, इसको कॉम्बिनेशन में यूज़ किया जाता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर कंट्रोल दबा के रखूंगा और यहाँ से अगर मैं सी दबाऊंगा तो ये जो टेक्स्ट मैंने सिलेक्ट किया, किया होगा उसको ये कॉपी करेगा। ऐसे ही बहुत सारी फंक्शंस कंट्रोल की होती हैं, लेकिन कंट्रोल की जो है ये कॉम्बिनेशन में यूज होती है हमेशा। एंटर एंटर जो होती है ये यूजुअली अगर कोई एंट्री फिनिश करनी होगी, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख रहे हो कि एक लिस्ट है जिसमें चार आइटम्स है, ये वाली लिस्ट मैंने यहाँ पे ये ख़त्म किया, मतलब दूसरा जो लिस्ट का जो एंटर की के बारे में लिखना था वो मैंने ख़त्म किया। अगर मैं यहाँ पे नेक्स्ट लगाऊंगा तो ऑटोमेटिकली जो है थर्ड यहाँ पे जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो या फिर जो है इससे नेक्स्ट लाइन में भी हम जा सकते हैं, या फिर इसको हम जो है ओके बटन जो है उसको ऑल्टरनेटिव के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे अगर मुझे कोई फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई मेन्यू है, वहाँ पे मैंने डिलीट के ऊपर लेके गया इसको कर्सर को, अब अगर मुझे डिलीट को ओके करना है तो मैं एंटर दबा के डिलीट को ओके कर सकता हूँ, ठीक है। शिफ्ट की शिफ्ट की आपकी आती है, जैसे अगर आपका keyboard अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ ऐसे जैसे ये नंबर्स हैं ऊपर, इनके ऊपर कुछ और भी लिखा हुआ है, जैसे टू जो है इसके ऊपर एट the rate भी लिखा हुआ है। तो अगर मुझे टू दबाना है तो मैं डायरेक्टली टू प्रेस करूंगा ये वाली की। लेकिन अगर मुझे एट the rate को प्रिंट करना है या फिर एट the rate को टाइप करना है तो मैं पहले शिफ्ट दबाऊंगा, शिफ्ट दबा के रखूंगा और यहाँ से फिर टू दबाऊंगा, तो इसके ऊपर जो है ये एट the rate ये प्रिंट हो जाएगा। तो शिफ्ट का काम यही होता है कि जो ऐसी कीज़ होती हैं जिनके ऊपर <clears throat> एक से ज़्यादा कैरेक्टर्स लिखे होते हैं तो ऊपर वाले कैरेक्टर को प्रिंट करने के लिए ये यूज़ होती हैं, ठीक है।
नेक्स्ट is आपकी एस्केप की। एस्केप की जो है ये यूजुअली क्या, अगर आप कोई कुछ कर रहे हो तो उसको कैंसिल करना है, लाइक अगर आपकी कोई विंडो ओपन है तो यूजुअली आप क्या कर सकते हो कि एस्केप, कोई गेम खेल रहे हो तो एस्केप लगा के वो वहाँ से बाहर निकल सकते हो, या किसी और सॉफ्टवेयर को यूज़ कर रहे हो तो आप <coughs> अबॉर्ट कर सकते हो, ठीक है, कैंसिल कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप एस्केप दबाओ दबाओगे तो जो है नीचे जो ऐसे होता है ये जिसको हम कहते हैं कि स्टार्ट मेन्यू जिसे हम कहते हैं, तो वो स्टार्ट मेन्यू जो है वो ओपन हो सकता है। ये आपने देखा होगा विंडोज़ टेन में आती है स्टार्ट मेन्यू जिसे कहते हैं, तो ये एस्केप की से आप ओपन कर सकते हो। नेक्स्ट अगर आप देखोगे इसमें बैक स्पेस की आती है, ये जो है बैक स्पेस आपको पता है डिलीट करने के लिए यूज होती है। अब बैक स्पेस और डिलीट दो कीज है, लेकिन इनकी अलग अलग फंक्शंस है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मेरा कर्सर है वाई और बी के बीच में, अगर मैं यहाँ पे बैक स्पेस दबाऊंगा तो कर्सर के लेफ्ट साइड में वाई है तो ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो बैक स्पेस जो है वो लेफ्ट साइड में जो कैरेक्टर्स होगी उनको डिलीट करेगी ऐसे। अब अगर मैं यहाँ पे हूँ तो मैं अगर डिलीट दबाऊंगा तो राइट साइड में बी है तो ये राइट को डिलीट करेगा, मतलब बी को डिलीट करेगा, ठीक है। तो बैक स्पेस और डिलीट में यही फर्क है कि बैक स्पेस जो है वो लेफ्ट को डिलीट करती है और डिलीट जो है वो राइट को डिलीट करती है। कैप्स लॉक, कैप्स लॉक आपका अगर आपको कैपिटल लेटर्स लिखने हैं तो आप कैप्स लॉक दबा सकते हो, ठीक है। अगर आप कैप्स लॉक ऑन रखोगे तो कि जो भी आप लिखोगे वो कैपिटल में आएगा। अगर आप फिर से कैप्स लॉक दबाओगे ये ऑफ हो जाएगा और फिर से स्मॉल या फिर जिसे हम अपर केस भी कहते हैं लोअर केस भी कहते हैं, तो अपर केस लोअर केस के बीच टॉगल करने के लिए आप कैप्स लॉक को यूज कर सकते हो। नम लॉक, जैसे कि मैंने बताया कि आपका जो keyboard होता है इसमें न्यूमेरिक कीपैड होता है, तो अगर आप चाहते हो कि ये न्यूमेरिक कीपैड काम ना करे, मतलब ये ऑफ हो जाए, तो आप नम लॉक नम लॉक दबा सक, दबा सकते हो। अगर आप फिर से नम लॉक दबाओगे तो ये जो है ऑन हो जाएगा, मतलब अब अगर आप कोई की दबाओगे इस न्यूमेरिक कीपैड पे तो वो जो है वो काम करेगी, वो टाइप होगी, ठीक है। नेक्स्ट आपका विंडोज़ की आती है। विंडोज़ की आपको स्टार्ट मेन्यू को स्टार्ट करती है, जैसे कि मैंने बताया था यहाँ से जो स्टार्ट मेन्यू जो आपके विंडोज़ में निकलता है वो होता है। स्पेस बार, स्पेस बार जो है स्पेस डालने के लिए यूज होती है और ये सबसे बड़ी की होती है आपकी keyboard में। टैब, टैब यूजुअली आपको पता होगा कि इंडेंट डालने के लिए, इंडेंट मतलब कि अभी आप अगर मैं कुछ लिख रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ कि पैराग्राफ स्टार्ट हो तो पैराग्राफ में कुछ पाँच छः स्पेसेस डालनी पड़ती है पहले, तो ये एक साथ पाँच छः स्पेसेस को डालने के लिए यूज होता है। नेक्स्ट अगर हम keyboard के बारे में कुछ और पढ़ेंगे तो इसमें आपका क्यूआरटी keyboard जो होता है उसमें 104 कीज होती हैं अप्रॉक्सीमेटली, और कुछ ऐसे भी होते हैं जैसे जो छोटे जो लैपटॉप्स होते हैं उनमें 87 ही होते हैं, क्योंकि उनमें आपका न्यूमेरिक कीपैड जो आपका आता है जो राइट साइड में होता है वो नहीं होता है, ठीक है। तो यूजुअली 104 होते हैं लेकिन कुछ में 87 ही होते हैं। नेक्स्ट आपका कैप्स लॉक आता है। कैप्स लॉक और नम लॉक जो होते हैं इनको टॉगल कीज कहते हैं। टॉगल इसलिए कहते हैं क्योंकि एक बार दबाओगे तो ऑन होगा, दूसरी बार दबाओगे तो ऑफ होगा, तो ऐसे जो है ये काम करते हैं, ठीक है, ऑन ऑफ। शिफ्ट कंट्रोल और ऑल्ट जो होते हैं इनको हम कहते हैं मॉडिफायर कीज, ठीक है। ये आ सकता है कि which of the following is not a modifier key, ठीक है। तो ये तीन दी होगी, इसके अलावा आपका कैप्स लॉक दिया होगा तो कैप्स लॉक जो है वो मॉडिफायर की नहीं है, सिर्फ शिफ्ट कंट्रोल और ऑल्ट है। मॉडिफायर कीज क्यों कहते हैं? क्योंकि यूजुअली जो है इनको दबा के आप किसी और को प्रेस करोगे, की को प्रेस करोगे तो उसकी फंक्शन जो है वो चेंज होती है, ठीक है।
नेक्स्ट आपके पॉइंटिंग Devices आते हैं, ये भी Input Devices ही है, लेकिन ये कुछ special pointing device, special input devices हैं, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। पॉइंटिंग डिवाइस एक ऐसी डिवाइस होती है जिसमें, जिसके जरिए आप जो कंप्यूटर स्क्रीन या कंप्यूटर मॉनिटर होता है उसके ऊपर जो कर्सर होता है उसको मूव कर सकते हो, ठीक है। तो कंप्यूटर स्क्रीन के साथ आप कम्युनिकेट करने के लिए पॉइंटिंग Devices को यूज कर सकते हो। जैसे कि अभी आप देख रहे हो ये जो कर्सर यहाँ पे है इसको मूव करने के लिए मैं जो मैं लैपटॉप यूज कर रहा हूँ तो ट्रैक पैड के ऊपर मैं अपनी जो फिंगर है उसको फेर रहा हूँ तो तभी जाके जो है ये मूव कर रहा है, ठीक है। तो इसको हम कह सकते हैं जो ट्रैक पैड है वो एक पॉइंटिंग डिवाइस है। या फिर अगर मैं mouse यूज करूंगा तो mouse के थ्रू भी जो है ये इस कर्सर को मैं स्क्रीन के ऊपर मूव कर सकता हूँ। तो पॉइंटिंग Devices ऐसी डिवाइसेस है जिनके थ्रू आप कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर जो है पॉइंट, जो पॉइंटर होता है या जिसे हम कर्सर कहते हैं उसको आप मूव कर सकते हो। तो जितने जो मूवमेंट्स मैं पॉइंटिंग Devices में करूंगा, मतलब अगर मैं mouse को मूव करूंगा तो उसी हिसाब से मूवमेंट्स ऑफ the pointer होंगी, मतलब पॉइंटर जो होगा या फिर कर्सर जो होगा वो भी मूव होगा। कुछ कॉमनली यूज पॉइंटिंग डिवाइस में आपका mouse pad, trackball, joystick, light pen और टच पेन एटसेट्रा आते हैं। नेक्स्ट आपका mouse है। mouse भी एक पॉइंटिंग डिवाइस ही है, लेकिन ये एक हैंड हेल्ड डिवाइस है। इसमें दो बटन्स होते हैं ऊपर की साइड और एक छोटा सा व्हील होता है बीच में। यहाँ पे आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में एक बटन होता है जिसे लेफ्ट बटन भी कह सकते हो, राइट साइड में एक बटन होता है, बीच में एक व्हील होता है जिसे हम स्क्रॉल व्हील कहते हैं, ठीक है। और एक होता है जिसे हम साइड बटन कहते हैं। साइड बटन जो होता है ये यूजुअली सब में नहीं होता है, लेकिन किसी किसी में होता है, तो इसको आप कस्टमाइज कर सकते हो अपने हिसाब से, इसको आप फंक्शन दे सकते हो। लेकिन ये जो है लेफ्ट बटन और राइट बटन और बीच का स्क्रॉल ये सब में होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट है पॉइंटिंग डिवाइस जो होता है, इससे जो mouse होता है, mouse एक पॉइंटिंग डिवाइस है और इससे आप इनपुट डेटा दे सकते हो, कमांड दे सकते हो, ठीक है। इससे आप सेलेक्ट कर सकते हो, लाइक यहाँ पे आप देख सकते हो तीन चार फाइल्स हैं यहाँ पे इस विंडो में, और अगर मुझे पहली वाली फाइल को सिलेक्ट करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक कर सकता हूँ इस पर mouse के जरिए और इसको सिलेक्ट कर सकता हूँ, या फिर मैं इसको ड्रैग कर सकता हूँ, मतलब इस पर क्लिक करूँगा मैं और इस पर क्लिक करके रखूँगा और फिर जो कर्सर है इसको मूव करूँगा इधर, तो ये भी जो फाइल है ये भी मूव हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद जो है अगर हम आ, इसको mouse की इन्वेंशन को देखेंगे तो इसको डगलस एंजलबर्ट ने स्टैनफोर्ड रिसर्च सेंटर में 1963 में इन्वेंट किया था, ठीक है। नेक्स्ट है अगर हम mouse के टाइप्स को देखेंगे तो mouse के तीन डिफरेंट टाइप्स है। फर्स्ट is wireless. Wireless मतलब आपको वो mouse जिस जो ब्लूटूथ के जरिए कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होता है, इसमें कोई वायरिंग नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट आपके मैकेनिकल mouse और ऑप्टिकल mouse आते हैं। मैकेनिकल mouse ऐसे होते हैं इनमें नीचे एक बॉल होती है जो मूव होती है। मैकेनिकल जब भी आएगा इसका मतलब कुछ पार्ट्स जो है मूव हो रहे हैं, तो यहाँ पे बॉल होती है, वो जब आप mouse को मूव करते हो ये बॉल जो है ये भी मूव होती है और यहाँ पे सेंसर लगा होता है तो वो सेंसर जो है सेंड करता है किसको, कंप्यूटर को, कि ऐसे मतलब यहाँ पे जो बॉल बॉल मूव हुई है तो वो जो कर्सर है उसको भी मूव करो, ठीक है। अब ऑप्टिकल mouse जो होता है ये लाइट पे काम करता है। आपने देखा होगा जो जितने भी mouse आजकल आते हैं ऑप्टिकल mouse होते हैं उनमें नीचे लाइट जल रही होती है, तो लाइट जो है जब आप कंप्यूटर जब आप mouse को मूव करते हो तो लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट होके वापस वहाँ पे एक सेंसर होता है तो सेंसर जो वो डिटेक्ट करता है कि mouse जो है वो मूव हुआ है तो उस हिसाब से वो सिग्नल भेजता है कंप्यूटर को। तो मैकेनिकल ऑप्टिकल में यही फ़र्क है कि मैकेनिकल में एक बॉल होती है जो मूव होती है और जो ऑप्टिकल mouse होता है उसमें कोई पार्ट मूव नहीं होता है, बस नीचे एक लाइट होती है और लाइट जो होती है वही डिटेक्ट करती है, वहाँ पे सेंसर होता है वही डिटेक्ट करता है कि mouse मूव हुआ है या नहीं। अगर हम mouse के एक्शंस को देखेंगे कौन कौन से एक्शन कर सकते हैं तो इसमें आपका लेफ़्ट क्लिक आएगा। अगर आपको किसी आइटम को सिलेक्ट करना है लाइक यहाँ पे मैंने इस आ, आ, फ़ाइल को सेलेक्ट किया है तो मैं लेफ़्ट क्लिक करूँगा मतलब जो लेफ़्ट यहाँ पे बटन है उसको क्लिक करूँगा तो ये सिलेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट आपका डबल क्लिक आता है, अगर मैं दो बार क्लिक करूँगा इस पर तो ये फ़ाइल, ये पीडीएफ जो है ये ओपन हो जाएगी। नेक्स्ट आपका राइट क्लिक है, राइट क्लिक में अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक दबाऊँगा इस पे तो यहाँ पे एक मेन्यू खुलेगा, एक लिस्ट खुलेगा जिसमें लिखा होगा ओपन, डिलीट, शेयर, वैसे या फिर प्रॉपर्टीज, एक लिस्ट ओपन होती है तो <clears throat> उसे लिस्ट ऑफ़ कमांड्स भी कह सकते हैं, तो वो ओपन हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है drag and drop. Drag and drop मतलब कि आप इस पर क्लिक करके इसको ड्रैग कर सकते हो, मतलब इस फाइल को, इस पर फाइल पे मैं क्लिक कर सकता हूँ और इसको मैं यहाँ पे लेके आ सकता हूँ, ठीक है।